हम सबको संबोधित करें।
मंच पर आसीन हमारे साथ हमारे देश के यशस्वी गृह मंत्री मेरे परम आदरणीय अमित शाह साहेब, प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय मोहन यादव जी, क्षेत्र के सांसद केपी यादव जी, आलोक तिवारी जी, धर्मेंद्र सिकरवार जी, राजू बाथम जी, बृजेंद्र यादव जी, जगन्नाथ सिंह रघुवंशी जी, पन्नालाल शाक्य जी, देवेंद्र जैन साहब, महेंद्र यादव जी, जजपाल जी, महेंद्र सिंह सिसोदिया जी, बरुआ साहेब, दुर्गालाल जी विजय, भूपेंद्र सिंह जी, गोविंद राजपूत जी, तुलसी सिलावट जी, प्रद्युम्न सिंह तोमर जी, हमारे जिला पंचायत के अध्यक्ष अरविंद धाकड़ जी, राधेश्याम पारिक जी, लाखन सिंह राणा जी, महेंद्र यादव जी, गंगाराम बघेल जी, बृजराज सिंह चौहान जी, क्षितिज भट्ट जी, भूपेंद्र सिसोदिया जी, श्रीमती बिशन भाई अहिरवार जी, और मेरे लिए इस पिपरई की ऐतिहासिक मंडी प्रांगण में उपस्थित मेरी समस्त जनता जनार्दन नहीं, मेरे तो परिवार के सदस्यगण जो यहां मौजूद हैं। आज पिपरई के लिए, आज पिपरई के लिए एक ऐतिहासिक मौका है मेरे भाई और बहनों। एक ऐसा मौका है जो इस क्षेत्र के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में रखा जाएगा। जब देश के गृह मंत्री मेरे मार्गदर्शक, जिनका बरदहस्त और आशीर्वाद सदैव मेरे ऊपर रहा है, हमारे लो पुरुष सरदार पटेल, गुजरात की भूमि, गुजरात के मेरे हमारे सपूत आदरणीय अमित शाह जी का मेरे पिपरई के माटी में दिल के आधार पर स्वागत है मेरे भाई और बहनों। ऐसी तालियां बजाओ, ऐसी तालियां बजाओ कि अमित शाह जी को अहमदाबाद की याद आ जाए। ऐसी तालियां बजाओ पिपरई की मंडी में। और तालियां बजनी चाहिए, बजती रहनी चाहिए। वहां ऊपर दीवार पर तालियां बजाओ।
आज एक ऐतिहासिक माहौल है, एक ऐतिहासिक माहौल है, क्योंकि इस देश में सरदार पटेल जी के बाद अगर कोई इस देश का लो पुरुष गृह मंत्री के रूप में 75 साल बाद अगर कोई आया है तो हमारे अपने अमित शाह जी आए हैं मेरे भाई और बहनों। देश के आजादी के 75 साल बाद जो देश इंतजार कर रहा था ऐसे ऐतिहासिक निर्णय की जिसके किसी भी हिम्मत नहीं थी, केवल आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा संभव हो पाई मेरे भाई और बहनों। जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी का सपना था कि एक देश में दो विधान, दो प्रधान और दो निशान नहीं हो सकते, 370 धारा पूर्ण तरीके से रद्द करके कश्मीर को भारत का अभिन्न अंग बनाने का कार्य अमित शाह जी ने किया है। और पिछले पाँच सालों में जो भय का वातावरण, आतंक का वातावरण जम्मू कश्मीर में होता था, प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में और अमित शाह जी के नेतृत्व में जो लोगों की हिम्मत होती थी भारत में आतंकवादियों को भेजने के लिए, आज वो लोग आटा के लिए तरस रहे हैं। जहाँ एक तरफ 370 रद्द किया, वहीं ट्रिपल तलाक जैसे कानून को रद्द किया। जम्मू और कश्मीर में एक पूर्ण अमन शांति का वातावरण तैनात किया और हमारी सहकारिता के क्षेत्र में भारत को विश्व पर नंबर एक पर लाने का कार्य हमारे अमित शाह जी ने किया है। अमित शाह साहब, यह भूमि सिंधिया परिवार के लिए बहुत भावनात्मक भूमि है। जब मेरी आजी अम्मा पूर्व राजमाता साहब ने राजपथ को छोड़ के लोकपथ का रास्ता चुना था, पहली बार जनसेवा में उतरी थी उन्नीस सौ बावन में, तब इसी क्षेत्र के भूमि ने और इन सब परिजनों ने उन्हें आशीर्वाद प्रदान किया था।
और जब सन 1971 में मेरे पूज्य पिताजी ने जनसेवा का पथ अपनाया और अपना पहला चुनाव जनसंघ के टिकट पे लड़ा, तब भी इसी पवित्र भूमि ने उन्हें पूर्ण आशीर्वाद प्रदान किया। और आज मैं आपके समक्ष खड़ा हूँ आपके आशीर्वाद के लिए, आपके बरदस के लिए, ताकि इस क्षेत्र की विकास की गति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में और अमित शाह जी के नेतृत्व में एक नई तीव्र गति हम अपने क्षेत्र को दे पाए। मेरे भाई और बहनों, ये पिपरई क्षेत्र, ये मुंगावली क्षेत्र विकास और प्रगति के सफर पर पिछले 22 वर्षों से अग्रसर है। जब पहली बार मैं आया, अमित शाह साहब, यहाँ सड़कें नहीं होती थी। गाँव के भाषा में हम कहते हैं कि केवल पकडंडी होती थी, पकडंडी। आज मुंगावली से अशोकनगर से चंदेरी से गुना से बामोरी से कोलारस से पिछोर से शिवपुरी से सारी की सारी मखमल की सड़कें बन गई हैं मेरे भाई और बहनों। मुंगावली से पिपरई, पिपरई से अशोकनगर, और आने वाले समय में मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद से हमारी कुरवाई से मुंगावली और मुंगावली से चंदेरी के लिए नया हाईवे भी स्वीकृत हो गया है, 250 करोड़ रुपए का मेरे भाई और बहनों। और यही पिपरई में जो एक तहसील के लिए मांग रख रही रखी गई थी, आज तहसील स्वीकृत हो चुकी है पिपरई में। 30 बिस्तर का अस्पताल स्वीकृत हो चुका है। और मेरा ये क्षेत्र जो शिक्षा के लिए भूखा था, कोई कल्पना नहीं करता था कि मुंगावली में केंद्र विद्यालय खुलेगा। मुंगावली में हमने केंद्र विद्यालय खुलाकर शिक्षा के रास्ते खोल दिए। अशोकनगर में केंद्र विद्यालय, चंदेरी में केंद्र विद्यालय। और ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, चुनाव आचार संहिता लगने के पहले जो चार ट्रेनों की स्टॉपेज हमने मुंगावली में दी, तिरुचपल्ली से भगत की कोठी, उदयपुर से शालीमार एक्सप्रेस, दुर्ग अजमेर एक्सप्रेस, सूरत से मुजफ्फर एक्सप्रेस, आज मुंगावली से भी देश के कोने कोने में मेरी जनता पहुँच सकती है मेरे भाई और बहनों। आज ये ऐलान करना होगा इस मंच से कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो विकसित भारत का सपना है, प्रधानमंत्री जी साकार करने के लिए संकल्पित हैं। जिस देश में 80 करोड़ लोगों को राशन दिया जा रहा है, जिस देश में हर व्यक्ति के सिर पर घर देने का संकल्प, जहाँ पैंसठ वर्षों में केवल तीन करोड़ घर बने थे, पिछले दस साल में चार करोड़ घर पूरे देश में बना दिए। जहाँ एक एक देश के वासी के लिए आयुष्मान कार्ड दिलवा दिया, पाँच लाख का स्वास्थ्य का सुविधा हर देश के वासी के लिए, ये मोदी की गारंटी है मेरे भाई और बहनों। और मोदी की गारंटी मतलब गारंटी पूरी करने की गारंटी है मेरे भाई और बहनों। और इसलिए कहा जाता है, यूँ ही नहीं चुनते हैं मोदी जी को, वो सपने नहीं हकीकत बुनते हैं, हकीकत बुनते हैं मेरे भाई और बहनों। जहाँ आयुष्मान कार्ड दे दिया, वहीं महिलाओं के लिए उज्ज्वला योजना, एक एक घर में चूल्हा और गैस का सिलेंडर, और आने वाले पाँच सालों में जहाँ गैस का सिलेंडर है वहाँ पाइप से गैस आपके घर में पहुँचाया जाएगा मेरे भाई और बहनों। जहाँ एक तरफ मोदी जी विकास के पथ पे चला, चलाना चाहते हैं देश को, वहीं दूसरे तरफ ये जो घमंडिया गठबंधन खड़ा है, ये गठबंधन नहीं है, ये ठगबंधन है, ठगबंधन। अठारह महीने हमने madhyapradesh में देखा कैसे एक एक गरीब का पैसा लौटा, और आज जब हमारी डबल इंजन की सरकार आ गई तो एक एक किसान को छह हजार रुपया मोदी जी से और छह हजार रुपया मोहन यादव जी से मिल रहा है मेरे भाई और बहनों। तालियों की गड़गड़ाहट से हम धन्यवाद अर्पित करें। और आज मेरे भाई और बहनों, ये ठगबंधन परिवार देखता है, प्रगति नहीं। ये ठगबंधन अपना फायदा देखता है, आपका विकास नहीं। तो आज इस मंच से मैं आपको आह्वान करना चाहता हूँ कि आज इस मंच से हम संकल्प लें, एक संकल्प ले, कमल के निशान का बटन दबाकर मोदी जी के हाथों को हमें मजबूत करना होगा। और उस संकल्प के साथ मातृभूमि को प्रणाम करता हूँ, सशक्तिकरण को सलाम करता हूँ और विकास की पहचान लाने का संकल्प लेता हूँ मेरे भाई और बहनों।
अमित शाह जी के सामने हाथ उठाकर संकल्प लो, मुट्ठी बांधकर और कमल का फूल ऐसे बनाकर सब सारे के सारे कमल का फूल बनाए, कमल का फूल बनाए। मोदी जी और अमित शाह जी का साथ, आपका विश्वास, हमारा प्रयास, और हम करेंगे गुना शिवपुरी, मुंगावली और पिपरई का कई गुना विकास। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।